Okay, so let's talk about the 27th of my important current affairs. Hydroxychloroquine जो होती है वो एक तरह की दवाई होती है जो कि मलेरिया के लिए ट्रीटमेंट में यूज़ होती है, लेकिन इसको कोविड नाइन्टीन या कोरोना के ट्रीटमेंट के लिए भी यूज़ किया जा रहा है। एक कीवर्ड होता है सॉलिडिटी ट्रायल। सॉलिडिटी ट्रायल का मतलब ये होता है कि आपके जो ग्लोबल लेवल पे जो क्लिनिकल ट्रायल हो रहे हैं, यानी कोई इंसान है, अब उस इंसान के ऊपर इंजेक्शन लगाया जा रहा है तो ट्रायल की जा रही है, that's known as solidity trial. Fiscal stability जो एक काउंसिल होती है, ये एक नॉन स्टेचुरी बॉडी होती है, इसको एक्ट ऑफ पार्लियामेंट से नहीं बनाया गया है। इसका चेयरमैन जो होता है फाइनेंस मिनिस्टर होता है। यूनाइटेड नेशन का कॉम्बैट डेजर्टिफिकेशन जो है उसके लिए एक एकमात्र ओनली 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 एकमात्र प्रोग्राम है ये जो कि लीगली बाइंडिंग है। इसके अलावा डेजर्टिफिकेशन का कोई प्रोग्राम नहीं है यूनाइटेड नेशन का। सॉवरेन बॉन्ड जो होते हैं वो भारत सरकार द्वारा जारी किए जाते हैं, ये रुपी डोमिनेटेड होते हैं, यानी अगर आपको नुकसान होगा तो भी रुपी में होगा, फ़ायदा होगा तो भी रुपी में ही होगा। पंद्रहवां फाइनेंस कमीशन जो आया है उसमें 2011 की सेंसस यूज़ की गई है और इस पंद्रहवें फाइनेंस कमीशन के अंदर जो पॉपुलेशन है उसका वेटेज कम कर दिया गया है। पहले 27 था, अब 15% कर दिया गया है, जो अच्छी बात है क्योंकि जो जिनका जिनकी पॉपुलेशन कम है उनको भी फ़ायदा हो जाएगा। इसके अलावा फॉरेस्ट एरिया है उसको बढ़ा दिया गया है और इसके अलावा जो वेटेज ऑफ इनकम होता है उसको कम कर दिया गया है क्योंकि कुछ स्टेट जो है काफ़ी ज़्यादा इनकम करते हैं। पंद्रहवें फाइनेंस कमीशन के अंदर तीन प्रकार की ग्रांट दी गई है। एक तो रेवेन्यू डेफिसिट, क्योंकि अभी बहुत सारे स्टेट्स को कोरोना की वजह से और उन सब लोगों को भी नुकसान हुआ है। लोकल बॉडीज़ को ग्रांट दी जाएगी और डिज़ास्टर मैनेजमेंट के लिए ग्रांट दी जाएगी। तो तीन प्रकार की ग्रांट जो है आप याद रखें, इट्स इंपॉर्टेंट. तो क्लाइमेट इमरजेंसी जो है उसको डिक्लेयर करने वाला पहला देश जो था वो तो यूके था, लेकिन पहला जो ब्लॉक है यानी पहला जो ग्रुप है वो यूरोपियन यूनियन है जिसने क्लाइमेट इमरजेंसी घोषित करी है। तो ध्यान ध्यान रखिए, पहला ग्रुप और पहली कंट्री दोनों में डिफरेंस है। फॉरेस्ट के राइट्स एक्ट जो है 2006 के अंदर पार्लियामेंट्री एक्ट है ये, और इसके अंदर जो है फॉरेस्ट के अंदर आप रह सकते हो। अब एक फैमिली को चार एक हेक्टेयर की ज़मीन जो है दी जाएगी, लेकिन जो ये शेड्यूल ट्राइब्स होती हैं बेसिकली इनको ये अधिकार दिए गए हैं कि वो जंगल में रह सकते हैं, लेकिन अगर आप शेड्यूल ट्राइब नहीं हो तो आपके फोर्थ फादर को कम से कम 75 ईयर्स जो है जंगल में रहना पड़ेगा, तभी आपको फॉरेस्ट के राइट्स मिलेंगे। सो जी जो हमने समरी दी है ये इनसाइट की समरी है, इस पूरी कर ली है हमने complete. So this is our current affairs finish. Thank you.